Hello everyone, this is Raj Anand Sinha and you are with Scientific Sinha. आज हम एक विशेष जगह पर हैं यूट्यूब के कंटेंट में डालने के लिए, हमारे यूट्यूब में यूट्यूब चैनल के लिए एक बहुत ही अच्छी जगह पर मैं आया हूँ। आप हमारे पीछे देख रहे हैं एक बहुत ही विचित्र पहाड़ दिख रहा है। आप देख रहे हैं कि पहाड़ में एक इंसान का चेहरा जैसा दिख रहा है, आँख बनाया हुआ है, तिलक लगाया हुआ है, नाक बनाया हुआ है, उसके मुंह जैसे दिख रहे हैं। ये simdega से लगभग 11 किलोमीटर दूर बीरू में स्थित भैरव पहाड़ है। जैसा कि आप जानते हैं कि भैरव भगवान शिव का एक अवतार माना जाता है। पुराने इतिहास को अगर आप पलट कर देखेंगे, शास्त्रों को पलट कर देखा जाए तो भैरव, भगवान भैरव भगवान शिव के ही अंश रहे थे और उन्हीं का एक अवतार हुआ था जिनको भैरव बोला जाता है। और इस पहाड़ को भैरव पहाड़ कहा जाता है। ऐसा माना जाता है, ऐसी मान्यता है कि यहाँ पर भगवान भैरव का वास है। और ये जो चेहरा है जिसे आप देख रहे हैं, पहाड़ में ऐसी एक नक्काशी है, ये कुदरत का करिश्मा है, ये बनाया नहीं गया है, ये खुद से है कि इंसान का चेहरा, आँख, नाक और मुंह जैसा एक क्लियर फेस दिखता है। और ऐसा माना जाता है कि यहाँ पर भगवान भैरव का निवास स्थल है। भगवान भैरव यहाँ वास करते हैं। नीचे एक गुफा है, गुफा में मंदिर है। पूरे वीडियो में इस पूरे मंदिर का, इस पूरी चीज़ों का क्लियर विस्तृत विवरण दूंगा मैं। वीडियो के साथ आप बने रहिए। मुख्य द्वार पर खड़े हैं। मुख्य द्वार पर कुछ पत्थर में कुछ लिखे हुए हैं, इन चीज़ों के ऊपर मैं ध्यान आकर्षित करना चाहूँगा। भैरव बाबा पहाड़ी मंदिर फुलवा टांगर है। एक्चुअली इस जगह का नाम फुलवा टांगर है, जो बीरू से थोड़ी दूरी पे है। लिखता है भैरव बाबा मंदिर की पहचान एवं स्थापना 2002 में हुई। ओके, आनंद भवन, आनंद झा वन पदाधिकारी के मार्गदर्शक एवं प्रसार से हुई। जो आनंद झा थे उन्हें स्वप्न में बाबा की उपस्थिति का ज्ञान हुआ। उनको एक स्वप्न आया, 2002 से पहले ऐसा रहा होगा कि उनको कुछ स्वप्न आया और उस स्वप्न में ये आया कि यहाँ पर बाबा की उपस्थिति है। पुनः भैरव बाबा के विकास के लिए गांव वालों की समिति का गठन हुआ, फिर एक गठन बना और धीरे धीरे इस स्थल में मंदिर का निर्माण हुआ और विकास उत्तरोत्तर हो रहा है। कहने का मतलब ये हुआ कि 2002 में जो आनंद झा थे उन्हें एक स्वप्न आया कि यहाँ पे भैरव बाबा का आ, का प्रेजेंस है। उसके बाद एक मंदिर का गठन हुआ, गांव वालों ने एक समिति का गठन किया और ठीक धीरे धीरे मंदिर का विकास हुआ और जो हो रहा है। मुख्य संरक्षक आनंद झा वन पदाधिकारी रहे। और भी यहाँ कुछ नाम लिखे हुए हैं। दुर्ग विजय सिंह देव, जो कि बीरू राजा के नाम से फेमस हैं। बीरू, ये जो बीरू जगह है, यहाँ के एक पुराने समय से राजा राजा रजवाड़ा वाला जगह रहा था, तो बीरू राजा हैं ये। और भी जिन लोगों ने अपना योगदान दिया है उनके नाम यहाँ पर मेंशन है। पूरे वीडियोज़ में इस पूरे मंदिर के बारे में जानकारी लेंगे। आपको मैंने पहाड़ दिखाया, पहाड़ में एक भैरव बाबा का चेहरा दिखाया, उसके बाद इस पूरी मंदिर की जानकारी देंगे। यह मंदिर का मुख्य द्वार है, जय बाबा भैरवनाथ लिखा हुआ है। पूरे मंदिर के दर्शन कराएंगे, क्या क्या है मंदिर में उसके बारे में जानकारी देंगे आपको, देखते जाएंगे।
लिखा हुआ है यहाँ पर, कृपया जूता चप्पल खोल कर मंदिर में प्रवेश करें। जी, जूता चप्पल खोल देना है। झारखंड सरकार झारखंड सरकार विधायक मत द्वारा भैरव बाबा कीर्तन शेड का शिलान्यास। ये जो एक शेड दिख रहा है, इस शेड में शायद ऐसा माना जाता है, जैसा गांव वालों ने बताया कि आ, मकर संक्रांति के अवसर पर यहाँ एक मेला लगता है। बेसिकली बेसिकली चौदह जनवरी को मकर संक्रांति होता है। वहाँ पर उस वक्त यहाँ पर एक भव्य मेला मेला का आयोजन किया जाता है। कुछ सांस्कृतिक कार्यक्रम भी होते हैं। आ, पूरे गांव वालों का यहाँ पर एक जमावड़ा लगता है और ये शेड है जब यहाँ पर पूरी रात कीर्तन होती है और पूरी रात कीर्तन कीर्तन होने के साथ भैरव बाबा का एक अच्छा श्रद्धा माना जाता है। कहा जाता है कि बहुत अच्छा श्रद्धा है। इस शेड के बारे में उस शिलान्यास में लिखा हुआ था कि इस शेड का निर्माण किया गया। अब आगे देखते हैं कि यहाँ पर और क्या-क्या है। पुराने पेड़ हैं और कुछ मंदिर हैं जो जैसा कि हर मंदिर में हिंदू धर्म के धार्मिक सभ्यता के अनुसार ऐसा होता है कि मंदिर का जो मुख्य द्वार होता है या घरों का जो मुख्य द्वार होता है वहाँ तुलसी ज़रूर होता है। तो इस तुलसी के लिए एक बहुत अच्छे तरीके से सेट बनाया गया है। आ, ऐसा मालूम पड़ता है कि जब कीर्तन होता होगा तो लोग यहाँ बैठते होंगे, इधर भी बैठते होंगे, हवन होता होगा, कीर्तन होता होगा। आ, बीच में भी ऐसे जगह बनाए हुए हैं, कुछ कुछ लिखा भी हुआ है, अच्छे अच्छे कोटेशन दिए हुए हैं। इस कीर्तन के साथ एक बहुत अच्छा माहौल बनता होगा यहाँ पर। पेड़ पेड़ और पहाड़ चट्टान को देखते हुए मालूम तो पड़ता है कि बहुत पुराना है। ये मंदिर की सीढ़ियाँ हैं और मंदिर की सीढ़ियों के साथ कुछ मुख्य मंदिर रहे होंगे जिसके बारे में डिटेल से बात करें। मंदिर की सीढ़ियाँ हैं, मुख्य द्वार है, पीछे बजरंगबली पवन सुत हनुमान की एक मूर्ति है। काफ़ी शांत महसूस कर रहा हूँ मैं ये वीडियो बनाते हुए। जिस जगह पे मैं बैठा हूँ बहुत सुकून है, बहुत शांति है। ऐसा माना जाता है कि पुराने समय से एक आस्था रही है और बहुत सारे जगहों पे ये हमारा एक्सपीरियंस रहा है, पर्सनल एक्सपीरियंस रहा है कि ऐसे धार्मिक स्थल जहाँ होते हैं वहाँ पे एक अलग ही शांति मिलती है, एक अलग ही सुकून का अनुभव होता है और वही सुकून मैं यहाँ महसूस कर रहा हूँ। अब मंदिर का जो मुख्य द्वार है, एक गुफा है और इस गुफा में प्रवेश करेंगे। आप देख रहे हैं यहाँ पर एक गुफा जैसा बना हुआ है और सीढ़ियाँ हैं, गेट है। इस गुफा के अंदर शायद भैरव बाबा का कुछ और मंदिर रहा होगा। अंदर पत्थर को के साथ आ, सीमेंट के साथ एक अच्छे से चढ़ने उतरने के लिए बनाया हुआ एक गुफा है। यहाँ पर आ, राम सीता लिखा हुआ है और इस गुफा में अंदर बहुत अच्छे तरीके से बनाया हुआ है। लाइट बहुत कम है, गणेश जी की मूर्ति है। कुछ भी शुभ काम करने से पहले श्री गणेश किया जाता है। भगवान भैरव बाबा को दर्शन करने के लिए आए हैं। आगे बढ़ते हैं, कुछ और भी चीज़ें देखने को मिलेगी। यहाँ भैरव बाबा की मंदिर है। ये मंदिर है, ये मुख्य मंदिर है। बाबा भैरव हैं, निवास करते हैं। यहाँ पर एक अच्छी मंदिर है। पत्थर और गुफा के बीच में ये पूरी चीज़ें बनाई गई है। ये सौभाग्य है हमारा कि आज इस मंदिर पे आए, भैरव बाबा का दर्शन कर रहे हैं और ये वीडियो बना रहे हैं, लोगों तक ये वीडियो पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं। पत्थरों के बीच में ये मंदिर स्थित है और लाइट थोड़ा कम है जहाँ तक मुझे लगता है। मोबाइल के फ्लैश लाइट के साथ मैं ये वीडियो शूट कर रहा हूँ। ये भगवान भैरव बाबा हैं और सौभाग्य है, मुझे ऐसा लगता है, मेरे इस वीडियो के माध्यम से मैं ये बताना चाहूँगा कि simdega के बहुत सारे लोगों को और झारखंड के बहुत सारे लोगों को ये बात पता नहीं है कि ये जो मंदिर एन एच वन फोर्टी थ्री से गुजरते हुए जो पहाड़ के बीच में एक फेस दिखता है, लोग देखते हैं कि एक फेस है, ये भैरव पहाड़ है देखते हैं, लेकिन ये नहीं जानते हैं कि इसके अंदर मैं वीडियो बनाने आया हूँ। हमारे साथ हमारे एक स्टूडेंट रूपर, रूपम मिश्रा ने हमारा मार्गदर्शन किया और मैं यहाँ पर ये वीडियो शूट करने के लिए आया हूँ। मुझे भी इस बात का अंदाज़ा नहीं था कि यहाँ पर इतना अच्छा मनोरम मंदिर है और यहाँ अंदर में भैरव बाबा का निवास है, लोगों का श्रद्धा है, पूजा है, पूजा करते हैं लोग और बहुत एक अलग ही तरह की आस्था और श्रद्धा है। तो इस वीडियो के माध्यम से मैं लोगों को बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि आइए यहाँ पर आकर दर्शन कीजिए, एक अलग ही सुकून का अनुभव होगा आपको। ये मंदिर का मुख्य द्वार, ये मंदिर है। चारों तरफ का अगर आप नज़ारा देखते हैं, मनोरम नज़ारा देखते हैं आप, तो आपको दिखा दिखेगा ये कि प्रकृति के बीच में एक बहुत ही मनमोहक और आकर्षक चीज़ यहाँ पर है। साथ ही साथ आप ये देखते हैं कि महज कुछ दूरी पर, simdega से कुछ दूरी पर ये एक ऐसा स्थान है जहाँ पर इसको थोड़ा निखारने की आवश्यकता है, इस जगह को थोड़ा डेवलप करने की आवश्यकता है। सिर्फ गांव वालों का सहयोग ये रहा, रहा है और सिर्फ कुछ चंद लोगों का सहयोग रहा है, जिसकी वजह से यहाँ पर एक उठने बैठने चलने फिरने और जो नेसेसरी चीज़ें हैं, जो ज़रूरत की चीज़ें हैं, उसको यहाँ पर बनाया गया है, सीढ़ियाँ बना दी गई है। अगर सोचिए कि आज से कुछ साल पहले जब ये सीढ़ियाँ नहीं रही होंगी या ये कीर्तन के लिए जो जगह बनाए हुए होंगे ये नहीं होंगे और यहाँ पर कुछ भी काम नहीं रहा होगा, तो ये फुल्ली नेचुरल रहा होगा। यहाँ तक ऊपर चढ़ना और ऊपर चढ़ के इस गुफा के अंदर घुसना थोड़ा सा कष्टदायक रहा होगा। थोड़ी सुधार हुई है, थोड़ी और सुधार की आवश्यकता है। हमारे इस वीडियो के माध्यम से मैं ध्यान आकर्षित करना चाहूँगा, simdega वासियों का खासकर ध्यान आकर्षित करना चाहूँगा कि इस जगह को डेवलप करना बहुत ज़रूरी है और इसकी बहुत ज़्यादा आवश्यकता है।
इस पूरे वीडियो से आपको इस पूरे जगह के बारे में पूर्ण जानकारी मिली होगी। उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। हमारे साथ, हमारे चैनल के साथ आप जुड़िए। अगर आपने चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो काइंडली सब्सक्राइब the channel. आपको ऐसे ऐसे नए नए जगहों की जानकारी मिलती रहेगी और साथ ही साथ आपको simdega से जुड़े और simdega से बाहर के लोगों की जो अद्भुत टैलेंट है, जो विचित्र तरह का अपने अंदर एक टैलेंट रखते हैं, उसको भी जानने का मौका मिलेगा। Scientific Sinha पाठशाला, पाठशाला मतलब हर प्रकार का ज्ञान आपको मिलता रहेगा। तो हमारे चैनल के साथ जुड़िए, सीखिए और सिखाने का, सीखने और सिखाने का सिलसिला चलता रहेगा। उम्मीद करते हैं कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। हमारे साथ जुड़ने के लिए, हमारे साथ सीखने के लिए और हमारे साथ अपने विचारों का साझा करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.